सब्सक्राइब कीजिए DD KI PATHSHALA चैनल को और दबाइए बेल आइकन को ताकि आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से नई वीडियो की जानकारी मिलती रहे। हेलो माय डियर स्टूडेंट, आज हम english grammar में Interjection अर्थात विस्मयादिबोधक को पढ़ेंगे। आप देख रहे हैं DD KI PATHSHALA, मैं हूं आपका गुरुजी दानेश्वर ध्रुव जी। तो चलो करते हैं पढ़ना शुरू जी। तो चलो आ जाओ भाई, Parts of Speech का भाग है Interjection अर्थात विस्मयादिबोधक। तो इसे पढ़ना प्रारंभ करते हैं। तो सबसे पहले इसकी परिभाषा जान लेते हैं, किसे कहते हैं interjection। Words which are used to express some sudden feeling और emotion of human heart are called interjection. अर्थात वैसे शब्द जो मानव हृदय के आकस्मिक भावों यथा प्रसन्नता, दुख, आश्चर्य इत्यादि की अभिव्यक्ति करते हैं, Interjection कहलाते हैं, है ना। तो Interjection के जो शब्द है मन में एकाएक उठने वाले भावों का बोध कराते हैं, जैसे घृणा का भाव, प्रसन्नता का भाव, भय, दुख, आश्चर्य, ये सब भावों का बोध कराते हैं। ठीक है, तो सेंटेंस में कहाँ पर यूज होता है उसके बारे में जानते हैं। हुर्रे वर्ड देखते हैं, है ना, जो प्रसन्नता या खुशी का भाव व्यक्त होता है इससे। सेंटेंस देखते हैं। Hurray, we have won the match. वाह, हम लोग मैच जीत गए। अब मैच जीत गए, इसमें प्रसन्नता हुई जितने भी प्लेयर्स हैं उसको, तो उन्होंने क्या किया, हुर्रे कहा, है ना। तो ये जो है खुशी या प्रसन्नता का भाव व्यक्त करने के लिए इन वर्ड का उपयोग होता है। ये पहला हो गया। दूसरा वर्ड देखते हैं अलास, अर्थात जब शोक का भाव व्यक्त करना हो, दुख का भाव व्यक्त करना हो, तब अलास वर्ड का उपयोग करते हैं। सेंटेंस के माध्यम से समझते हैं। Alas he is no more, हाय वह अब नहीं रहा, हाय वह अब नहीं रहा। किसी की मृत्यु हो गई है तो दुख व्यक्त करना है, शोक व्यक्त करना है, तब कौन सा वर्ड है, अलास। और उसके बाद जो है, जो एक डंडी है और नीचे बिंदु है, उस मार्क का हमें क्या करना है, इस्तेमाल करना है, है ना। Interjection mark है या exclamation mark है, उसका उपयोग हम लोग करते हैं। और तीसरा वर्ड लेते हैं ओह। और ओह कब इस्तेमाल होता है, जब आश्चर्य हो, जो भी घटना है उसको सुने तो आश्चर्य हुआ, या देखे किसी चीज़ को आश्चर्य हुआ, तब इसका इस्तेमाल किया जाता है। Oh what a beautiful building the Taj Mahal is. ओह Taj Mahal कितनी खूबसूरत इमारत है। ओह ताजमहल कितनी खूबसूरत इमारत है। इसको देखकर आश्चर्य होता है। जो पहली बार देखेगा तो उसको आश्चर्य होगा ही। तो ये ओह वर्ड का क्या होता है, उपयोग करते हैं इन सेंटेंस में। चौथा नंबर देखते हैं, अगर कोई दुख का भाव व्यक्त हो तब क्या करेंगे। आह I am very hungry. अब भूख लग रहा है, पेट दुख रहा है, है ना, तो उस, उसके मन में क्या कौन सा भाव उत्पन्न हुआ, दुख का भाव उत्पन्न हुआ। आह I am very hungry, आह मुझे बहुत भूख लगी है, इस तरह से होगा ये। वैसे ही हेलो है ना, संबोधन करने के लिए जब किसी से मिलोगे तो संबोधन करोगे, हेलो how are you, कहिए आप कैसे हैं। तो इस तरह से संबोधन करने के लिए भी इस्तेमाल होता है। तो यही है इंटरजेक्शन। अगला वर्ड लेते हैं वेलकम, स्वागत कर रहे हैं किसी का, क्या कर रहे हैं, स्वागत कर रहे हैं, तो वेलकम वर्ड का उपयोग करेंगे और मार्क का तो करेंगे ही, चिन्ह जो है, है ना। तो welcome, I was waiting for you anxiously, अर्थात स्वागत है, मैं आपकी बेसब्री से प्रतीक्षा कर रहा था। तो इस तरह से स्वागत करने के लिए वेलकम वर्ड का उपयोग होता है और जो मार्क है उसको लगाएंगे, उसका प्रयोग करेंगे। तो सेंटेंस के प्रारंभ में ही ये वर्ड का इस्तेमाल करके किया जाता है। वैसे ही नेक्स्ट सेंटेंस वो देखते हैं, वर्ड लेते हैं, उसके बाद सेंटेंस देखेंगे। सेम अर्थात शर्म का भाव जब व्यक्त करना हो तो सेम वर्ड का प्रयोग करेंगे। Shame you have stolen the book, शर्म की बात है, आपने किताब चुरा ली है। सेम, तो सेम वर्ड इस्तेमाल हो रहा है शर्म के लिए, है ना। और वैसे ही आठवां नंबर का वर्ड लेते हैं ब्रावो। जब शाबाशी देना हो ना, शाबाश बोलते हैं ना, तो bravo, bravo you have done the best, शाबाश तुमने बहुत बढ़िया किया, इस तरह से है। तो यहाँ पर भी क्या है, जो मार्क है उसका इस्तेमाल करेंगे, ब्रावो वर्ड का इस्तेमाल करके मार्क का इस्तेमाल करेंगे, है ना। और नाइन नंबर लेते हैं ध्यान आकर्षित करने के लिए, है ना, किसको ध्यान आकर्षित कर रहे हैं उसके लिए। लो हार हस, लो हार हस, ही वेंट अवे। देखो, सुनो, ऐ वह चला गया। लो हॉक हस, ये तीन वर्ड है इसमें देखो, और मार्क भी है। तो इस तरह से टेन नंबर का देखते हैं। Hi I am Mohan, hi मैं मोहन हूँ, है ना। तो ये भी संबोधन है, किसी से मिलोगे तो हाय हेलो बोलते हो, तो वही है। तो इस तरह से है इंटरजेक्शन। तो देखो, उपर्युक्त वाक्य से स्पष्ट है कि ये सारे शब्द मनोभावों, मन के भीतर उठ रहे भाव, feeling and emotion of the hearts की तीव्र अभिव्यक्ति करते हैं। ऐसे शब्द हमारे मुंह में अचानक निकल पड़ते हैं। इनका प्रयोग प्रायः वाक्य के प्रारंभ में होता है। तो इस तरह से ये क्या हो गया आपका इंटरजेक्शन, अर्थात विस्मयादि बोधक। आशा करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और अधिक वीडियो की जानकारी के लिए हमारे चैनल DD KI PATHSHALA को सब्सक्राइब कीजिए और दबाइए बेल आइकन को, ताकि आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से नई वीडियो की जानकारी मिलती रहे। तो इसी आशा के साथ आज का क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत।